Hello friends, welcome back my channel. मेरे किचन में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बनाने वाले हैं मशरूम के पकौड़े। बहुत ही सिंपल, बहुत ही आसान रेसिपी है। आपको देख के ही पता चल गया होगा कि आज की रेसिपी बहुत ही मज़ेदार बनने वाली है। आज हम जो मशरूम के पकौड़े बनाएँगे उसमें चीज़ भर के बनाएँगे और देखिए इसकी आवाज़ से ही आपको पता चलेगा कि आज जो हम पकौड़े बनाने वाले काफ़ी क्रिस्पी करारी बनने वाली है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, साथ में जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर देना ताकि आने वाली रेसिपी का नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो मैंने यहाँ पे 200 ग्राम मशरूम लिया है और इस तरीके के जो इसके डंडे हैं ना, हम वो निकाल देंगे। इस तरीके से इसे खाली कर देंगे और मशरूम को हमेशा अच्छी तरीके से साफ़ करें, इसमें सूखा आटा डाल के अच्छी तरीके से रगड़ ले, फिर साफ़ पानी से दो तीन बार इसे धो ले। तो इसके लिए मैंने इसमें स्टफिंग हम बनाएँगे, स्टफ़ करके बनाएँगे। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर एक प्याज को बारीक कट कर लिया है। अब इसमें डालेंगे नमक स्वाद अनुसार। इसी के साथ हम इसमें डालेंगे एक छोटी चम्मच शेजवान सॉस और इसमें डालेंगे दो चम्मच बारीक कटा हुआ हरा धनिया और इसमें डालेंगे ढेर सारा चीज़। तो मैंने यहाँ पर तीन क्यूब चीज़ को कद्दूकस करके लिया है और इन सबको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। तो ये हमारा जो मशरूम में भर के बनाएँगे वो स्टफिंग तैयार हो गया है। आप चाहें तो यहाँ पर सिर्फ चीज़ को भी स्टफ़ कर सकते हैं, प्याज नहीं डालना चाहते हैं तो आप प्याज को स्किप भी कर सकते हैं। तो चलिए अब इसे हम भर लेते हैं इस तरीके से। तो जितना थोड़ा थोड़ा हम भरेंगे, ज़्यादा इसके अंदर तो जाएगा नहीं, पर हाथों से थोड़ा सा दबाते हुए इसे इस तरीके से आप इसे भर दे। तो ये देखिए हमारा तैयार हो गया। इसी तरीके से हम और बना लेते हैं और इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं। तो देखिए मैंने सारे भर के तैयार कर लिए हैं। अब हम एक घोल बनाते हैं। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर लिया है एक चम्मच कॉर्नफ्लोर। इसी के साथ हम इसमें डालेंगे दो चम्मच मैदा। तो मैंने इसे नॉर्मल चम्मच से ही लिया है, जिससे हम खाना खाते हैं उसी चम्मच से लिया है। और इसी के साथ हम इसमें डाल देते हैं नमक। नमक आधी छोटी चम्मच डालेंगे और इसमें पानी डाल के थोड़ा थोड़ा पानी डाल के घोल बना के तैयार कर लेंगे। तो हमें पतला घोल नहीं बनाना है, थोड़ा सा गाढ़ा ही घोल बनाएँगे। इस तरीके से आप मिक्स करते हुए घोल बना ले, इसमें गांठें ना हो, इस बात का ध्यान रखें। तो इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर ले। तो देखिए मैंने ये घोल बना के तैयार कर लिया है और इसमें थोड़ा सा पानी और ऐड करेंगे, ज़्यादा गाढ़ा लग रहा है। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं, ऐसा हमें घोल बना के तैयार कर लेना है। और ये मैंने ब्रेड का पाउडर लिया है।
bread crumbs जिसे बोलते हैं। मैंने यहाँ पे तीन से चार ब्रेड को पीस लिया है और थोड़ा सा इसे सुखा दिया है फ़ैन के नीचे रख के। तो ये हमारा होममेड ब्रेड क्रम बन के तैयार हो गया है। तो इस तरीके से मशरूम हम एक घोल में डालेंगे इस तरीके से और इसे चम्मच से निकाल लेंगे। एक्स्ट्रा जो घोल है वो निकाल देंगे और इस तरीके से ब्रेड के पाउडर में इसे लपेट देंगे इस तरीके से। इसको अच्छी तरीके से हमें कवर कर देना है। आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से। और इसे अच्छी तरीके से कवर करना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो चीज़ जो है ना वो बाहर निकल जाएगा, फिर वो ज़्यादा तेल सोख लेगा। तो इस बात का ध्यान रखें, अच्छी तरीके से हाथों से दबाते हुए इसके ऊपर ब्रेड का जो पाउडर है अच्छी तरीके से चिपका दे आप। तो इसी तरीके से मैं सारे बना लेती हूँ। तो ये हमारे सारे तैयार हो गए हैं। और इसे फ्राई करने से पहले एक बार इसे फ्रिज में रख दे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। फ्रिज में रखने से होगा क्या, चीज़ जो है जम जाएगी और जब हम इसे तेल में फ्राई करेंगे तो वो बाहर नहीं निकलेगा। तो ये चांस आप ना ले, एक बार इसे फ्रिज में रख दे। और इसे फ्राई करने के लिए आप फ्लेम को हाई रखें फर्स्ट और फिर इसे हम मीडियम कर देंगे। तो हाई फ्लेम पर मैं इसे फ्राई कर रही हूँ पहले। तो एक एक करके हम डाल देंगे और एक बैच में ज़्यादा ना डालें, जितना आए उतना ही डालें। तो एक दोनों तरफ से इसे गोल्डन ब्राउन होने तक हमें फ्राई करना है। तो इस तरीके से आप देखिए एक तरफ से कलर हो चुका है। अब मैंने अब फ्लेम को मीडियम कर दिया है, लो नहीं रखा है। लो भी करेंगे तो वो तेल सोख लेगा, फिर वो अच्छा नहीं लगेगा। तो देखिए गोल्डन ब्राउन होने तक मैंने इसे फ्राई कर लिया है। और इसे फ्राई करने के बाद आप टिश्यू पेपर पे निकालें, जो एक्स्ट्रा ऑयल है वो निकल जाएंगे। तो देखिए ये फ्राई हो चुका है, अब मैं निकाल लेती हूँ इसे। और देखिए कहीं कहीं जो चीज़ है वो निकलने लगे हैं, तो इस बात का ध्यान रखें आप, इसे फ्रिज में ज़रूर रखें, कम से कम 20 मिनट के लिए रखें। अगर फ्रीजर में रख रहे हैं तो 10 मिनट के लिए रखें। तो देखिए मैंने इसे फ्राई कर लिया है इस तरीके से। आप इसे सॉस के साथ खाइए या शेजवान सॉस के साथ खाइए, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगने वाला है। अब इसके ऊपर थोड़ा सा चटपटा बनाने के लिए chaat masala डालेंगे। आप इसे हरी चटनी के साथ भी खा सकते हैं, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगने वाला है। इसके ऊपर मैं थोड़े से नींबू और फ्राइड हरी मिर्ची इसके ऊपर रख देते हैं और ये तैयार है। आप चाय के साथ खाएं या फिर ऐसे ही खाएं, बहुत ज़्यादा टेस्टी बना है ये। चलिए मैं आपको इसे इसकी आवाज़ सुनाती हूँ, इसको कट करके दिखाती हूँ कैसा बना है। तो देखिए कितना क्रिस्पी बना है, आपको आवाज़ से ही पता चल गया होगा। चलिए मैं आपको काट के भी दिखाती हूँ। तो अंदर से भी बिल्कुल चीज़ मेल्ट हो गया, बहुत ही सॉफ्ट बना है, बिल्कुल भी कच्चा नहीं है। आप ज़रूर ट्राई करें। वीडियो पसंद है तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं मिलती हूँ नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए bye bye and thank you for watching.